यार modi की गोदी में बैठे इन यूट्यूबर्स को कोई और काम नहीं है क्या? जब देखो तब modi जी की चरण वंदना करते रहते हैं और यदि कोई इनके पापा को कुछ बोल दे तो उसे एंटी नेशनल साबित करने में लग जाते हैं। और हाँ, इसके अलावा इनके कुछ और फेवरेट काम भी हैं, जैसे धर्म के नाम पे पैसे छापना, सट्टेबाजी की ऐप प्रमोट करना और कभी-कभी <clears throat> jail भी चले जाते हैं। और यार कौन कहता है कि आजकल सरकारी नौकरी मिलना मुश्किल काम है। आपको बस यूट्यूब में आना है, अपनी जीभ बाहर निकालनी है और चाटना शुरू कर देना है इन सरकारी चाटुकारों की तरह। और पूरे दिन सरकार की चाटुकारिता करने के बाद कोई इन्हें godi youtubers बोल दे तो ये अपना दिमाग छोड़कर उसके पीछे पड़ जाते हैं। अच्छा सॉरी, इनके पास तो दिमाग होता ही नहीं तो छोड़ेंगे कैसे। और उसे एक्सपोज करते हुए कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज और मनधड़ंग बातों से भरी वीडियोस बनाना चालू कर देते हैं, जिनमें सिर्फ एक चीज की कमी होती है और वो है फैक्ट्स। और आजकल इनका फेवरेट टारगेट है Dhruv Rathee, जो पिछले दो तीन महीने से बीजेपी के एक्सपोज पे वीडियो बना रहा है। और कोई इनके पॉपो को फैक्ट्स के साथ एक्सपोज कर दे तो ये शांत कैसे रह सकते हैं। Dhruv Rathee का सबसे बड़ा एक्सपोज किया है सट्टेबाजी के ब्रांड एम्बेसडर elvish yadav ने, जिसने चुराई हुई स्क्रिप्ट और घटिया एडिटिंग के साथ चालीस मिनट की वीडियो बना दी। और इसकी इस चालीस मिनट की वीडियो के अंदर सब कुछ था सिवाय फैक्ट्स के। और शुरू के पांच मिनट तो elvish yadav ने बेकार की हाइप बनाई है कि इस वीडियो में ऐसा एक्सपोजर होगा जो आज तक कभी नहीं हुआ, फिर जुए की ऐप प्रमोट कर दी।
पैसा ही पैसा होगा।
और इसके बाद पूरी वीडियो में एल्विश ने इतनी बकवास की है जिसकी कोई हद ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, elvish yadav बोलता है कि Dhruv Rathee आदिल अमन से कनेक्टेड है, जो कि एंटी नेशनल है क्योंकि वो modi और अमित शाह को हेट करता है। और आदिल हसन कारवां मोहब्बत के लिए काम करता है, जो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिसे हर्ष मंदर ने शुरू किया था और हर्ष मंदर को जॉर्ज सोरोस फंडिंग देता है।
ऐसा कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
कुछ भी।
सबसे पहले तो elvish yadav ने Dhruv Rathee और आदिल हसन के कनेक्शंस को साबित ही नहीं किया। उसने पाँच दस साल पहले एडिटेड स्क्रीनशॉट बताए हैं और जस्ट because वो दोनों एक ही व्हाट्सएप ग्रुप का पार्ट थे, इसका मतलब ये नहीं कि वो दोनों कनेक्टेड हैं। और यदि कोई पीएम modi और अमित शाह को हेट करता है, इसका मतलब ये नहीं कि वो एंटी नेशनल है। और कारवां मोहब्बत एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन नहीं बल्कि एक कैंपेन है जिसे हर्ष मंदर ने शुरू किया था, जो कि मॉब लिंचिंग के विक्टिम्स को मेडिकल एड और सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। और हर्ष मंदर और जॉर्ज सोरोस के भी कोई कनेक्शन प्रूफ नहीं हुए हैं। इसके बाद पूरी वीडियो में एल्विश इसी तरह की बकवास करता रहा। एल्विश ने Dhruv Rathee को पाकिस्तान से फंडेड कहा, चाइना से फंडेड कहा, जॉर्ज सोरोस से फंडेड कहा, आम आदमी पार्टी से फंडेड कहा, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से फंडेड कहा। और फिर उसने Dhruv Rathee को एंटी नेशनल कहा, एंटी हिंदू कहा, एंटी modi कहा और आखिर में एंटी मुस्लिम भी बोल दिया। और सबूत के नाम पर कुछ नहीं, सिर्फ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज और मनधड़ंग बातें। और ये सब कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी इसने खुद नहीं बनाई, बल्कि ये पूरी वीडियो की स्क्रिप्ट इसने विजय गजेरा के वीडियो से कॉपी की है और बस उसमें अपना छपरीपना, हिंदू मुस्लिम और सट्टेबाजी का प्रमोशन ऐड कर दिया। लो बन गई इकतालीस मिनट की वीडियो।
पैसा ही पैसा
एल्विश के अलावा एक और क्रिएटर है जिसने Dhruv Rathee को एक्सपोज करने की पूरी कोशिश की थी और ये क्रिएटर हैं abhi and niyu, जो Dhruv Rathee के साथ कंट्रोवर्सी करने और बीजेपी की चाटुकारिता करने के लिए फेमस हैं। पहले तो इन लोगों ने Dhruv Rathee के अगेंस्ट बिना सर पैर के ट्वीट्स किए और कोई जवाब ना आने पर इन्होंने प्रॉपर तेरह मिनट की वीडियो बना दी, जिसमें इन्होंने अपनी मूर्खता का बहुत अच्छे से प्रदर्शन किया है, क्योंकि इस वीडियो में अंधभक्तों से भी ज्यादा फालतू आर्ग्यूमेंट दिया गया है। देखो, Dhruv Rathee ने पीएम modi को एक्सपोज करते हुए तीस मिनट की वीडियो बनाई थी, जिसमें बीच में कहीं तीस सेकेंड उसने नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड की बात की थी, जिसमें उसने ये कहा,
दूसरी तरफ जो लोग इनके खास हैं उन्हें स्टेज पर बुलाओ, नरेंद्र modi उनके साथ हाथ मिलाएंगे, इसके लिए नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड बनाए गए। कुछ विनर्स जेन्युइन थे क्योंकि थोड़ी बहुत क्रेडिबिलिटी भी बनानी पड़ती है, लेकिन कई सारे modi की चरण वंदना करने वाले godi youtubers को अवार्ड दिया गया।
एक परसेंट एनर्जी से अगर हम बात कर पाए तो फिर हम उस मैसेज को।
और इससे इन न्यूट्रल्स अंधभक्तों की जल गई और इन्होंने बारह मिनट की वीडियो बना दी जिसमें एक ही बात बार बार रिपीट की गई थी।
मैंने बहुत याद करने की कोशिश की कि मैंने modi जी की चरण वंदना कब की, पूरे क्लिप में कहीं दिख नहीं रही है। चरण वंदना इसे कहते हैं जब किसी के पैर छुए जाते हैं। नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड के दिन जब हम modi जी से मिले तब मैंने उनकी चरण वंदना नहीं की।
अबे अंधभक्तों के सरदार, यहाँ पे चरण वंदना को एज अ मेटाफोर यूज किया गया है और ये पूछ रहा है ना कि चरण वंदना कब की, मैं बताता हूँ। इसने इलेक्टोरल बॉन्ड स्कैम में बीजेपी को डिफेंड किया, फार्मर प्रोटेस्ट में झूठी खबरें फैलाई और फार्मर्स को खालिस्तानी कहा, लद्दाख प्रोटेस्ट में इसने सोनम वांगचुक को चाइना का एजेंट कहा, यहाँ तक कि इसने मणिपुर बर्निंग में तक बीजेपी को डिफेंड किया है। ये है चरण वंदना, बल्कि ये चरण वंदना नहीं, ये चाटुकारिता है। और वो तो अच्छा हुआ कि Dhruv Rathee ने चरण वंदना कहा, यदि उसने चाटुकारिता कहा होता तो ये तो पीछे पड़ जाते कि बताओ हमने modi जी की गा। अब इनके बाद आते हैं अरविंद अरोरा, flyingbeast, Sam Sharma, Rishabh Vidhuri, engineer xplains, Ajit Bharti और ए के टी के जैसे क्रिएटर्स, जिनके पास खुद का तो कंटेंट बचा नहीं है और चैनल की रीच दिन ब दिन कम होती जा रही है, तो अपने करियर को रिवाइव करने के लिए इसे चाहिए एक कंट्रोवर्सी। और Dhruv Rathee पे वीडियो बनाएंगे तो अंधभक्त इनकी चांटे चांटे पीछे आ जाएंगे और व्यूज फिर से बढ़ जाएंगे। लेकिन ये लोग Dhruv Rathee के फैक्ट बेस्ड आर्ग्यूमेंट्स का जवाब तो दे नहीं सकते, इसीलिए हर वीडियो में वही पुरानी बकवास चालू कर देते हैं कि Dhruv Rathee आम आदमी पार्टी का दलाल है, जर्मन शेफर्ड है, इसे चाइना से फंडिंग आती है, पाकिस्तान से फंडिंग आती है, जॉर्ज सोरोस से फंडिंग आती है, ये एंटी नेशनल है, एंटी हिंदू है, इसीलिए इसके कहे गए हर फैक्ट्स झूठे हैं। इनकी इन बकवास लॉजिकल फैलिसीज को मैंने पुरानी वीडियो में डिबंक किया है, तो आप उसे भी देख सकते हैं। लेकिन आखिर में Dhruv Rathee इन पे ध्यान देता ही नहीं है, तो कंट्रोवर्सी चालू ही नहीं होती और इनका चैनल वैसे ही डेड पड़ा रहता है। देखो यार, यूट्यूब में हर क्रिएटर व्यूज़ के पीछे भागता है, पैसे के पीछे भागता है और कई क्रिएटर्स तो पैसे कमाने के लिए आपको सट्टेबाज भी बना सकते हैं, हिंदू मुस्लिम करके आपको रेडिकल भी बना सकते हैं, आपके दिलों में दूसरों के लिए नफरत भी भर सकते हैं। इसलिए यदि आपको किसी टॉपिक के बारे में जानना है तो हर क्रिएटर की वीडियोस देखो, उनके फैक्ट्स को क्रॉस वेरीफाई करो, आर्टिकल्स पढ़ो, तब जाके किसी कंक्लूजन पे आओ। और यूट्यूब मिस इन्फॉर्मेशन का भंडार है, यहाँ पर पैसे कमाने के लिए लोग कुछ भी कर सकते हैं और वो तो अपने पैसे लेकर निकल लेंगे, नुकसान होगा आपका। और इनसे बचने के लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, बस एक काम करना है, अपने दिमाग का इस्तेमाल। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।